नमस्कार दोस्तों, welcome to sports engineer. दोस्तों आज इस वीडियो में हम December महीने के sports current affairs को देखने वाले हैं। इसमें बहुत सारे टॉपिक्स को हम डिस्कस करेंगे, क्वेश्चन आंसर्स के फॉर्मेट में डिस्कस करने वाले हैं। और sports current affairs जो हमारी सीरीज है वो 2021 का ये लास्ट वीडियो होने वाला है। इस वीडियो से पहले हमने टोटल 11 महीनों के sports current affairs के वीडियो देख लिए हैं। अब इस वीडियो में हम December महीने के sports current affairs को देखने वाले हैं। वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, फ्रांस फुटबॉल द्वारा 2021 में सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी के रूप में नामित होने के बाद निम्नलिखित में से किसने बैलन डी और जीता? ये हमारा अवार्ड है, इसका नाम है बैलन डी और। ये अवार्ड किसने जीता है ये हमसे पूछा गया है। राइट आंसर इसमें हो जाएगा लियोनल मेसी। डी हमारा करेक्ट आंसर है। लियोनल मेसी ने बैलन डी अवार्ड अपने नाम किया है। देख लेते हैं इसके बारे में, ये सारी डिटेल्स हैं। ऐसा कुछ देखने में आपको मिलेगा बैलन डी अवार्ड। ये फ्रांसीसी समाचार पत्रिका फ्रांस फुटबॉल उसके द्वारा इस अवार्ड को दिया जाता है। ये एक वार्षिक फुटबॉल पुरस्कार है, एनुअल फुटबॉल अवार्ड है। प्रेजेंट किया जाता है French news magazine France football के द्वारा। 1956 में इसको स्टार्ट किया गया था। ये भी अगर आपको कहीं पूछें तो आप बता सकते हो कि 1956 में इसको पहली बार दिया गया था। तो आपको दो बातें ध्यान में रखनी है कि ये अवार्ड कौन देता है, वो देती है फ्रांस फुटबॉल नाम की एक स्पोर्ट्स मैगजीन है, वो इस अवार्ड को देती है। और अब की बार किसको मिला है? लियोनल मेसी को। अब ये देखिए थोड़ी और डिटेल इसके बारे में हम देख लेते हैं। फ्रांस फुटबॉल द्वारा 2021 में सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी के रूप में लियोनल मेसी को ये अवार्ड मिला है। ये सातवीं बार इन्होंने इस अवार्ड को जीता है। मेसी ने इस अवार्ड को कौन सी बार जीता है? Seventh time. बाकी भी और डिटेल्स हैं, उनको भी आप चेकआउट कर सकते हो। जैसे कि मेल कैटेगरी में हमने देख लिया जो कि अर्जेंटीना कंट्री से आते हैं, मेसी की कंट्री है अर्जेंटीना। बाकी हैं क्लब ऑफ द ईयर, सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर, महिला कैटेगरी में स्ट्राइकर ऑफ द ईयर और सर्वश्रेष्ठ युवा पुरुष खिलाड़ी। ये सारे अवार्ड्स हमें देखने को मिले हैं बैलन डी और अवार्ड्स में, जो कि 2021 में दिए गए थे फ्रांस फुटबॉल नाम की जो स्पोर्ट्स मैगजीन है उसके द्वारा। ये इंग्लिश में है, इनको भी आप चेकआउट कर सकते हो। नेक्स्ट है, गुवी ने भारतीय महिला क्रिकेटर को अपने ब्रांड एम्बेसडर के रूप में साइन किया है। गुवी नाम का एक ब्रांड है, इसने एक इंडियन फीमेल क्रिकेटर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। उसका हमसे नाम पूछा गया है। राइट आंसर इसमें हो जाएगा डी, स्मृति मंधाना, उसको अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। आईआईटी मद्रास का एक स्टार्टअप है गुवी नाम से, जो कि भारतीय महिला क्रिकेटर स्मृति मंधाना को इसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। बाकी डिटेल्स हैं गुवी के बारे में, वो भी आप देख सकते हो, लेकिन ये आपसे सीधा पूछ सकते हैं कि गुवी का ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया गया है, तो वो है स्मृति मंधाना, जो कि हमारी इंडियन वुमेन क्रिकेटर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे विश्व एथलेटिक्स द्वारा विमेन ऑफ द ईयर का ताज पहनाया गया है? Women of the year by World Athletics, World Athletics के द्वारा यह अवार्ड दिया गया है, तो वो अब की बार किसको मिला है? राइट आंसर हमारा हो जाएगा ए, अंजू बेबी जॉर्ज। ये हमारा करेक्ट आंसर है। देखते हैं इनकी डिटेल्स। महान भारतीय एथलीट अंजू बॉबी जॉर्ज को देश में प्रतिभा को संवारने और लैंगिक समानता की वकालत करने के लिए वर्ल्ड एथलेटिक्स द्वारा वुमेन ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला है। ये भी आपको ध्यान में रखना है। युवा लड़कियों के लिए इन्होंने एक खेल एकेडमी बनाई है 2016 के अंदर, और लैंगिक समानता की वकालत करने के लिए भी उनको ये अवार्ड मिला है। इसके साथ साथ आपको अंजू बेबी जॉर्ज के बारे में अगर नहीं पता हो तो 2003 की जो वर्ल्ड चैंपियनशिप हुई थी उसके अंदर उन्होंने लॉन्ग जंप में कांस्य पदक जीता था। 2003 के एडिशन की बात हो रही है वर्ल्ड चैंपियनशिप के अंदर। बाकी डिटेल्स हैं जिनको आप इंग्लिश में देख सकते हो। न्यूजीलैंड के एजाज पटेल ने एक पारी में सभी 10 विकेट लेने के लिए टेस्ट क्रिकेट में गेंदबाज बनकर इतिहास रच दिया। इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि एजाज पटेल नाम के जो प्लेयर हैं जो कि न्यूजीलैंड के हैं, उन्होंने इंडिया के अगेंस्ट एक इनिंग के सभी 10 विकेट लिए हैं। तो ऐसा करने वाले ये कौन से गेंदबाज बने हैं, कौन से नंबर के गेंदबाज बने हैं, ये हमसे पूछा गया है। राइट आंसर हमारा हो जाएगा ए, ये तीसरे नंबर के गेंदबाज बने। इनसे पहले दो और बॉलर्स ने एक इनिंग में सभी 10 विकेट ले लिए थे, वो भी देख लेते हैं कौन कौन से हैं। पहले न्यूजीलैंड के एजाज पटेल ने एक पारी में सभी 10 विकेट लेने वाले ये तीसरे क्रिकेटर बने। इंडिया के सभी 10 विकेट्स एजाज पटेल ने लिए थे अभी जो हाल ही में टेस्ट सीरीज हुई है उसके अंदर। इससे पहले किसने लिए हैं? भारत के अनिल कुंबले ने 1999 में पाकिस्तान के अगेंस्ट लिए थे 10 विकेट। और अनिल कुंबले से पहले या फिर सबसे पहली बार बात करें तो 1956 में इंग्लैंड के एक बॉलर थे जिम लेकर नाम करके, उन्होंने 10 विकेट लिए थे। तो एजाज पटेल तीसरे ऐसे गेंदबाज बन गए हैं जिन्होंने एक इनिंग के सभी 10 विकेट अपने नाम किए हैं। नेक्स्ट है, किनारा कैपिटल के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? किनारा कैपिटल नाम की एक कंपनी है, इसकी बात हो रही है। इसके ब्रांड एम्बेसडर चुना है रविंद्र जडेजा को। सी इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये देखिए, बेंगलोर स्थित इनोवेटिव तेजी से बढ़ती फिनटेक कंपनी है किनारा कैपिटल, इसके ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं रविंद्र जडेजा। इसको आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे वर्ष 2021 का B W F badminton world championship पुरुष खिलाड़ी के रूप में नामित किया गया है? B W F men's player of the year for 2021 वो मिला है विक्टर एक्सेलसेन को। ये इसमें हमारा सही आंसर है।
ये देखिए, डेनमार्क के ये खिलाड़ी हैं विक्टर एक्सेलसन, इसके साथ साथ चीन की ताइपे की ताइजू यिंग, ये फीमेल कैटेगरी के अंदर है, महिला खिलाड़ी हैं। इनको बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन द्वारा 2021 का पुरुष और महिला खिलाड़ी चुना गया है। बाकी डिटेल्स हैं उनको भी आप देख सकते हो कि बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन की स्थापना हुई थी 1934 में। इसका हेडक्वार्टर कुआलालंपुर मलेशिया के अंदर है और इसके अध्यक्ष हैं पॉल एरिक होयर लार्सन। ये कुछ डिटेल्स हैं जो कि स्टैटिक पोर्शन में आपके कवर होनी चाहिए। बाकी जो करंट की न्यूज़ है वो है विक्टर एक्सेल्सन जो कि डेनमार्क से हैं और ताई यिंग जो कि चाइना से हैं। इन दोनों को बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन ने वुमेन्स और men's player of the year 2021 चुना है। नेक्स्ट है, भारतीय मोबाइल एक्सेसरीज ब्रांड यूनिक्स के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अब की बार बात हो रही है यूनिक्स की, इसके ब्रांड एम्बेसडर के बारे में हमसे पूछा गया है, तो वो चुना है जसप्रीत बुमराह को। डी इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंडियन बॉलर हैं जसप्रीत बुमराह, इनको ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है यूनिक्स नाम की जो कंपनी है जो कि मोबाइल एक्सेसरीज बनाती है। नेक्स्ट है, भुवनेश्वर में आयोजित जूनियर हॉकी विश्व कप का खिताब किस टीम ने जीता? जूनियर हॉकी वर्ल्ड कप की बात हो रही है जो कि भुवनेश्वर में हुआ था। ये टाइटल किसने जीता है ये हमसे पूछा गया है। राइट आंसर है अर्जेंटीना। सी इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं इनकी डिटेल्स। अर्जेंटीना ने छह बार के चैंपियन जर्मनी को चार दो से हराया, जो कि मैच हुआ था कलिंग स्टेडियम में पुरुष हॉकी जूनियर विश्व कप का। इसके साथ साथ बाकी डिटेल्स हैं उनको भी आप देख सकते हो। टूर्नामेंट का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी फ्रांस से है, टूर्नामेंट के सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर वो जर्मनी से हैं। इस तरीके से अलग अलग ये अवार्ड की कैटेगरीज हैं, इनमें इन सभी को अवार्ड मिला है। लेकिन आपको सबसे मेन इंपॉर्टेंट ध्यान में रखना है कि अर्जेंटीना ने छह बार के चैंपियन जर्मनी को अब की बार हराया और कलिंग स्टेडियम में ये टूर्नामेंट हुआ था और टूर्नामेंट का नाम था पुरुष हॉकी जूनियर विश्व cup, men's hockey junior world cup. ये इंग्लिश में डिटेल्स हैं, इनको भी आप चेकआउट कर सकते हो। नेक्स्ट है, मैड्रिड में आयोजित डेविस कप टेनिस टूर्नामेंट 2021 किस टेनिस टीम ने जीता? डेविस कप टेनिस टूर्नामेंट 2021 की बात हो रही है जो कि मैड्रिड में हुआ था, उसको कौन सी टीम ने जीता है ये हमसे पूछा गया है। राइट आंसर इसमें हो जाएगा रूस, बी करेक्ट आंसर है। रसिया ने इस टाइटल को अपने नाम किया है। डेविस कप 2021 को रूसी टेनिस महासंघ ने मैड्रिड में डेविस कप फाइनल में क्रोएशिया को हराया है, क्रोएशिया को दो जीरो से हराया है। ये आप देख रहे होंगे रूसी टेनिस महासंघ नाम यहाँ पे क्यों आ रहा है, रसिया या फिर रूस यहाँ पे नाम हमें देखने को क्यों नहीं मिल रहा, तो उसका भी एक रीजन है। रूस के ऊपर डोपिंग सस्पेंशन लगा हुआ है, डोपिंग चार्जेस उस देश के ऊपर लगे हुए हैं, इसलिए रशियन टेनिस फेडरेशन के नाम से रशियन टीम खेली थी। उनके खिलाड़ियों पे रोक नहीं लगाई। ये आपने देखा होगा अभी जो 2020 का टोक्यो ओलंपिक हुआ था उसके अंदर भी रूस की टीम रूस के नाम से नहीं गई थी, वो भी वहाँ के जो ओलंपिक एसोसिएशन है उसके नाम से खेली थी, रूस नाम से कोई टीम नहीं थी, क्योंकि डोपिंग के चार्जेस में रूस को सस्पेंड किया गया है। इसी वजह से आरटीएफ रूसी टेनिस महासंघ, रशियन टेनिस फेडरेशन, ये नाम आपको दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट है, सबसे उम्रदराज टेस्ट क्रिकेटर एलिन ऐश का हाल ही में निधन हो गया। एलिन ऐश किस क्रिकेट टीम से संबंधित हैं? एलिन ऐश नाम की क्रिकेटर के बारे में पूछा गया है। ओल्डेस्ट टेस्ट ये क्रिकेटर रही हैं जो कि अभी कुछ ही दिनों पहले इनका निधन हो गया। इनकी कंट्री पूछी गई है तो वो है इंग्लैंड से। बीस में हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, इंग्लैंड इनकी कंट्री है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस देश ने घोषणा की है कि वे बीजिंग चीन में 2022 में जो शीतकालीन ओलंपिक होने वाले हैं उसमें ये भाग नहीं लेंगे। 2022 में विंटर ओलंपिक्स जो कि बीजिंग चाइना के अंदर होने वाले हैं उसमें ये पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। राइट आंसर है यूएसए। डी इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये देखिए, ये कुछ डिटेल्स हैं, इनमें आप देख सकते हो कि बीजिंग में 2022 में जो शीतकालीन ओलंपिक होने वाले हैं उसमें अमेरिकी अधिकारी शामिल नहीं होंगे, लेकिन अमेरिका की वहाँ पे टीम जरूर जाएगी। डिप्लोमेटिक ये बॉयकॉट होने वाला है। यूएसए के बाद बहुत सारी कंट्रीज ने भी इस मुहिम में अपने आप को जोड़ा है। और भी कंट्रीज हैं जो कि डिप्लोमेटिक बॉयकॉट करने वाली हैं, मतलब वहाँ की टीम खेलेंगे लेकिन राजनयिक बहिष्कार किया जाएगा, डिप्लोमेटिक बॉयकॉट किया जाएगा। वहाँ के जो अधिकारी हैं वो इस टूर्नामेंट को बॉयकॉट करने वाले हैं, वो इसमें भाग नहीं लेंगे। नेक्स्ट है, उस भारतीय शटलर का नाम बताइए जिसने B W F badminton world federation world tour finals 2021 में रजत पदक जीता। तो उस प्लेयर का नाम है पीवी सिंधु। बी इसमें हमारा करेक्ट आंसर है। सिल्वर मेडल जीता है इन्होंने B W F world tour finals 2021 के अंदर। ये देखिए, भारतीय शटलर ने दो बार की ओलंपिक पदक विजेता पीवी सिंधु दुनिया के सातवें नंबर, ये सेवन्थ पोजीशन पे भी है वर्ल्ड बैडमिंटन के अंदर। इन्होंने badminton world federation world tour final में रजत पदक जीता है। सिल्वर मेडल इन्होंने जीता है 2021 badminton world federation world tour के अंदर। इसका आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है, राष्ट्रमंडल भारोत्तोलन, भारोत्तोलन मतलब वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप 2021 में पुरुषों की 55 किलोग्राम स्नैच श्रेणी में स्वर्ण पदक किसने जीता है? मेंस 55 केजी स्नैच कैटेगरी की बात हो रही है कॉमनवेल्थ वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप 2021 के अंदर, उसके अंदर गोल्ड मेडल जीता गया है। उस प्लेयर का हमसे नाम पूछा है कि वो कौन से प्लेयर है। राइट आंसर इसमें संकेत महादेव सरगर।
डी इसमें हमारा करेक्ट आंसर है। ये देखिए, संकेत महादेव सरगर ने राष्ट्रमंडल भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2021 में पुरुषों की 55 किलोग्राम स्नैच श्रेणी के अंदर स्वर्ण पदक अपने नाम किया है। इन्होंने नेशनल रिकॉर्ड भी बनाया है 113 किलोग्राम वजन उठाकर। इसके साथ साथ आपको यह भी ध्यान में रखना है कि ताशकंद के अंदर राष्ट्रमंडल भारोत्तोलन championship, Commonwealth weight lifting championship 2021 के साथ साथ वर्ल्ड वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप 2021 का भी आयोजन किया गया था। कॉमनवेल्थ वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप में तो जो कॉमनवेल्थ कंट्रीज हैं वो पार्टिसिपेट करती हैं और वर्ल्ड वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप है उसमें पूरे दुनिया से खिलाड़ी आते हैं। तो दोनों का आयोजन ताशकंद में ही करवाया गया था 2021 के अंदर, इसका आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है, किस राज्य ने सीनियर महिला राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप जीती? Senior women's national football championship वो कौन से स्टेट ने जीती है, ये हमसे पूछा है। राइट आंसर है मणिपुर। सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। मणिपुर ने कोझिकोड जो कि केरल के अंदर है, इसके EMS stadium में सीनियर महिला राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप का ताज अपने नाम किया है। वो अवार्ड इन्होंने जीत लिया है। स्टेडियम है कोझिकोड केरला के अंदर। Senior women's national football championship Manipur ने जीती है 2021 के अंदर। नेक्स्ट है, भारत ने में आयोजित चौथे एशियाई युवा पैरा खेलों 2021 में 41 पदक जीते हैं। Fourth Asian youth para games की बात हो रही है, उसके अंदर इंडिया ने टोटल 41 मेडल जीते हैं, 41 मेडल्स जीते हैं, लेकिन वो कहाँ हुआ था ये हमसे पूछा है। राइट आंसर है रिफा बहरीन के अंदर। डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। रिफा बहरीन में फोर्थ एशियाई युवा पैरा खेल हुए थे, पैरा गेम्स हुए थे 2021 के। ये देखिए, भारत ने चौथे एशियाई युवा पैरा खेलों में 41 पदक जीते हैं, 41 मेडल्स जीते हैं। इनमें 12 गोल्ड, 15 सिल्वर और 14 या फिर 14 ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किए हैं। रिफा शहर बहरीन में ये आयोजित किए गए थे। अब 2021 के बाद 2025 के अंदर चार साल बाद ये आयोजित किए जाएंगे ताशकंद उज्बेकिस्तान के अंदर। ताशकंद से आपको याद आ गया होगा कि वर्ल्ड वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप और कॉमनवेल्थ वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप का आयोजन 2021 में ताशकंद में ही किया गया था, जो कि उज्बेकिस्तान की कैपिटल है। नेक्स्ट है, मलेशियाई ओपन स्क्वैश चैंपियनशिप जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? मलेशियन ओपन स्क्वैश चैंपियनशिप ये जीतने वाले फर्स्ट इंडियन कौन बने हैं, ये हमसे पूछा है। करेक्ट आंसर इसका है Saurav Ghosal. C correct answer इसमें। ये देखिए, भारतीय स्क्वैश स्टार सौरव घोषाल ने इतिहास रच दिया है, क्योंकि मलेशियाई ओपन चैंपियनशिप जीतने वाले ये पहले इंडियन बने हैं, पहले ये स्क्वैश प्लेयर बने हैं। इसका आपको ध्यान में रखना है। सौरव घोषाल है इनका नाम, जिन्होंने मलेशियन ओपन चैंपियनशिप अपने नाम करी है। नेक्स्ट है, भारत ने एशियाई रोइंग चैंपियनशिप में दो स्वर्ण, चार रजत पदक सहित कुल छह पदक जीते हैं। एशियाई रोइंग चैंपियनशिप 2021 कहाँ पर आयोजित की गई थी, ये हमसे पूछा है। टोटल सिक्स मेडल हमने जीते हैं। इसका आयोजन कहाँ हुआ था, ये हमसे पूछा गया है। राइट आंसर है थाईलैंड। बीस में हमारा सही आंसर है। थाईलैंड में इनका आयोजन हुआ था। भारत ने थाईलैंड में एशियाई रोइंग चैंपियनशिप में दो गोल्ड, चार सिल्वर, इसके साथ टोटल छः पदक अपने नाम किए हैं। एशियन रोइंग चैंपियनशिप जो कि थाईलैंड में हुई थी उसके अंदर। नेक्स्ट है, केयर फॉर हॉकी अभियान का चेहरा इसे नियुक्त किया गया है। Face of the care for hockey campaign ये किसको किया गया है, किसको अपॉइंट किया गया है, ये हमसे पूछा है। राइट आंसर इसमें हो जाएगा हमारा रानी रामपाल। बी इसमें हमारा करेक्ट आंसर है। भारत के एक प्रमुख निजी सामान्य बीमाकर्ता बजाज आलियांज जनरल इंश्योरेंस, इसके द्वारा इसने भारत में फील्ड हॉकी को मान्यता को बढ़ाने के लिए केयर फॉर हॉकी एक अभियान चलाया है। इसके लिए रानी रामपाल इस अभियान का चेहरा होने वाली हैं, फेस ऑफ द कैंपेन ये फेस होने वाली हैं इस कैंपेन का, और कैंपेन का नाम है care for hockey, Rani Rampal. Next है, बीसीसीआई ने किसकी अध्यक्षता में अलग अलग एबल्ड क्रिकेट समिति के गठन की घोषणा की है? बीसीसीआई ने डिफरेंटली एबल्ड जो क्रिकेट कमेटी है उसको बनाने की घोषणा की है, उसको फॉर्म करने की घोषणा की है। तो इसके चेयरमैन कौन थे, ये हमसे पूछा गया है। राइट आंसर है सौरव गांगुली, जो कि अभी बीसीसीआई के प्रेसिडेंट भी हैं। सौरव गांगुली ने ही इसको चेयर किया था। ये देखिए, बीसीसीआई ने देश के दिव्यांग क्रिकेटरों के लिए एक कमेटी बनाई है और इस कमेटी का नाम है डिफरेंटली एबल्ड कमेटी। इसकी अध्यक्षता की थी सौरव गांगुली ने, जो कि वर्तमान में बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं, बीसीसीआई के वो प्रेसिडेंट हैं। नेक्स्ट है, एआईबीए ने 2028 ओलंपिक के लिए सुधारों के बाद खुद को आईबीए के रूप में पुनः ब्रांडेड किया है। आईबीए का मुख्यालय कहाँ है? देखिए, एआईबीए ने अपने आप को रीब्रांड किया है, जिसका कि अभी नया नाम हो जाएगा आईबीए। तो हमें आईबीए का हेडक्वार्टर पूछा गया है। आईबीए मतलब ये बॉक्सिंग एसोसिएशन की बात हो रही है। इसका हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड के अंदर। डी इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं इसके बारे में ये पूरा क्या है। इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन आईबीए ने 2028 के ओलंपिक में खेल को शामिल करने के लिए शासन सुधारों के एक सेट को अपनाने का वादा करते हुए एआईबीए से आईबीए में अपना संक्षिप्त नाम बदल दिया है। देखिए, पहले ये एआईबीए के नाम से थी, लेकिन अब इसको इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन आईबीए बोला जाएगा। कुछ इसमें प्रॉब्लम देखने को मिली थी। लास्ट जो ओलंपिक हुआ था उसके अंदर भी इसके नियम थे, उसमें कुछ प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिली थी, इसलिए 2028 में इसको शामिल नहीं किया गया। 2024 में यह गेम रहने वाला है, लेकिन 2028 में इसको हटा दिया है। तो इन्होंने कुछ सुधार किए हैं, कुछ इन्होंने करेक्शन किया है, जैसे कि एक करेक्शन तो हो गया कि ए आई बी ए से नाम बदलकर इन्होंने आई बी ए कर दिया है। तो आई बी ए के साथ साथ इन्होंने और भी कई इंप्रूवमेंट्स किए हैं, तो उनको 2028 में ओलंपिक में शामिल किया जाए, उसके लिए सब काम हो रहा है।
मुक्केबाजी संघ का मुख्यालय है लुसेन स्विट्जरलैंड के अंदर। प्रेसिडेंट है इनके ओमार और 1946 में इंटरनेशनल बॉक्सिंग फेडरेशन की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट है, नवंबर महीने के ICC player of the month किसे चुना गया है? आपको पता ही होगा, हर महीने ICC player of the month चुनती है, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम POTM भी बोलते हैं, प्लेयर ऑफ द मंथ. तो नवंबर महीने का किसको चुना गया है ये हमसे पूछा है। राइट आंसर हो जाएगा इसका डेविड वार्नर। बी इसमें हमारा करेक्ट आंसर है। अब की बार डेविड वार्नर को ये अवार्ड मिला है। ये देखिए, ये है डेविड वार्नर और ये है वेस्ट इंडीज से। इन दोनों के बारे में देखते हैं कि इन दोनों को POTM, आप देख सकते हो ये शॉर्ट फॉर्म है इनकी, ICC POTM winner, player of the month winner for November 2021। Australia के सलामी बल्लेबाज हैं डेविड वार्नर और ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं हेली मैथ्यूज। इनका नाम हेली मैथ्यूज है, जिनको ICC player of the month के रूप में चुना गया है नवंबर महीने के लिए। ये डेविड वार्नर है और ये है हेली मैथ्यूज, ये वेस्ट इंडीज से हैं और ये है ऑस्ट्रेलिया से। नेक्स्ट है, टॉप योजना जो भारत के शीर्ष एथलीटों को सहायता प्रदान करने का एक प्रयास है। टॉप स्कीम किसके लिए प्रयुक्त है? टॉप स्कीम की हमें फुल फॉर्म पूछी गई है। ये क्या करती है? एक एफर्ट करती है हमारे जो प्लेयर्स हैं, टॉप एथलीट्स हैं, उनको सपोर्ट करने का ओलंपिक्स के लिए। तो TOPS, इसकी हमसे फुल फॉर्म पूछी गई है। राइट आंसर हो जाएगा इसका C, target Olympic podium scheme. C इसमें हमारा करेक्ट आंसर है। देखते हैं इसके बारे में पूरी डिटेल्स। ये देखिए, युवा और खेल मंत्रालय के मिशन ओलंपिक प्रकोष्ठ की बैठक में टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम के तहत सात ओलंपिक विषय, मतलब जो सात गेम होने वाले हैं उसके अंदर छह पैरालंपिक विषयों में बीस नए खिलाड़ियों सहित कुल 148 एथलीटों की पहचान की गई है। देखिए इसमें क्या किया गया है, टोटल 148, 148 एथलीट इसमें शामिल किए गए हैं। इसमें सात जो ओलंपिक के इवेंट हैं उनको शामिल किया गया है और छह पैरालंपिक गेम्स को भी शामिल किया गया है। ऐसा करके टोटल 148 इसमें गेम हो गए हैं। टॉप स्कीम थी, इसकी शुरुआत की गई थी 2014 में। अगर आपको टॉप्स याद नहीं रहता है तो आप इस तरीके से भी याद कर सकते हो, क्योंकि बीजेपी जो गवर्नमेंट थी उसका टेन्योर 2014 से स्टार्ट हुआ था, तो 2014 से आप टॉप्स को याद रख सकते हो, क्योंकि उस टाइम बीजेपी टॉप पर रही थी। इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हो। और 2014 में ही टॉप्स स्कीम को शुरू किया गया था। इस तरीके से आप इनको लिंक करके याद कर सकते हो। ये इंग्लिश में को भी आप चेकआउट कर सकते हो, नहीं तो sports engineer नाम से हमारा जो टेलीग्राम पर चैनल है उस पर आप ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पर हमारी सभी PDF मिल जाएंगे आपको वीडियोज़ की। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे sports journalist federation of India SJFI medal 2021 से सम्मानित किया गया है? Sports journalist federation of India में 2021 में जो मेडल दिया गया है वो किसको दिया गया ये हमसे पूछा गया है। सुनील गावस्कर इसमें हमारा राइट आंसर हो जाएगा। A is the correct answer. S J F I ने पूर्व भारतीय क्रिकेटर और क्रिकेट कमेंटेटर सुनील मनोहर गावस्कर को S J F I medal 2021 से सम्मानित किया गया है। एस जे एफ आई ये इसका सर्वोच्च सम्मान है, हाईएस्ट ऑनर है ये, और इसकी शुरुआत हुई थी 1976 ईडन गार्डन कोलकाता से। ये देखिए बाकी अवार्ड्स भी हैं। S J F I sportsman of the year ये चुना गया है नीरज चोपड़ा को। मीराबाई चानू को sports women, Indian men's hockey को चुना गया है team of the year for 2021। वर्ष 2021 के लिए S J F I para athlete वो हैं प्रमोद भगत जो कि बैडमिंटन से हैं और सुमित अंतिल हैं जैवलिन से। पैरा एथलीट्स में वुमेन कैटेगरी की बात हो रही है, उनमें अवनी लेखारा जो कि राइफल शूटर हैं और विशेष मान्यता पुरस्कार वो है ओलंपिक गोल्ड क्वेस्ट ओ जी क्यू। ये देखिए Olympic gold quest O G Q, इनको मिला है स्पेशल रिकग्निशन अवार्ड। बाकी अवार्ड से इनको आप इंग्लिश में भी देख सकते हो। Neeraj Chopra, Mirabai Chanu, Indian men's hockey, Pramod Bhagat and Sumit Antil और अवनी लेखारा। नेक्स्ट है, सात बार के चैंपियन को विंडसर कैसल लंदन में नाइटहुड प्राप्त हुआ। नाइटहुड की उपाधि होती है, उस उपाधि के बाद उस नाम के आगे सर जुड़ जाता है। जैसे कि नाम आपने सुना होगा सर डॉन ब्रैडमैन। तो नाइटहुड की उपाधि सात बार के चैंपियन कौन से प्लेयर को चुना गया है? वो है लुइस हैमिल्टन। डी इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। लुइस हैमिल्टन जो कि इंग्लैंड से आते हैं, सात बार के चैंपियन रहे हैं, ये रेसिंग कार चलाते हैं, इनको नाइटहुड की उपाधि मिली है। इसके बाद इनको सर कह सकते हैं, जैसे कि इनका नाम अब हो जाएगा सर लुइस हैमिल्टन। ये एक उपाधि हो गई है। आपको ध्यान में रखना है नाइटहुड, लुइस हैमिल्टन और seven time formula one champion. Next है, टाइम पत्रिका के 2021 एथलीट ऑफ द ईयर के रूप में किसे चुना गया है? मोस्ट क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल सकता है। Time magazines 2021 athlete of the year ये चुना गया है आपकी बार सिमोन बाइल्स को। बीस में हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये देखिए, ये है सिमोन बाइल्स, इनको चुना गया है टाइम्स मैगजीन के द्वारा एथलीट ऑफ द ईयर। ये टाइम्स मैगजीन का कवर फोटो है। अब की बार इनको कवर फोटो में जगह मिली है। ये एक जिम्नास्ट है, जिम्नास्ट इनका गेम है। ओलंपिक से इन्होंने विड्रॉ कर लिया था, वो सारी डिटेल्स हैं, इनको हम देखने वाले हैं। यूएस इनकी कंट्री है, यूएसए से ये आती है। ये देखिए, ये पूरी डिटेल्स है इनकी। सिमोन बाइल्स को टाइम पत्रिका की 2021 के लिए एथलीट ऑफ द ईयर चुना गया है। चार बार की ओलंपिक पदक विजेता हैं ये, चार बार इन्होंने ओलंपिक मेडल जीता है और दुनिया की सबसे सजी हुई जिम्नास्ट को अपने मानसिक स्वास्थ्य को सबसे पहले रखने के लिए सम्मानित किया गया है, जब वह टोक्यो ओलंपिक में चार इवेंट फाइनल से पहले फाइनल से हट गई। देखिए, जिम्नास्टिक का फाइनल होने वाला था 2020 टोक्यो ओलंपिक के अंदर।
तो उस फाइनल में ये पहुंच चुकी थी, लेकिन फाइनल में खेलने से इन्होंने मना कर दिया कि मेरा जो मानसिक स्वास्थ्य है, मेंटल जो मेरी हेल्थ है, वो सही नहीं है, इस वजह से मैं नहीं खेल सकती। इन्होंने अपना नाम विड्रॉ कर लिया। इसके लिए इनको ये अवार्ड मिला है क्योंकि इन्होंने मानसिक स्वास्थ्य को सबसे पहले रखा है, जिसकी बात हम आमतौर पर देखने को नहीं मिलती। हम इसकी बात करते ही नहीं हैं, हम केवल शारीरिक स्वास्थ्य की बात करते हैं, फिजिकल फिटनेस की बात करते हैं, फिजिकल हेल्थ की बात करते हैं, लेकिन इन्होंने मानसिक स्वास्थ्य को सबसे पहले रखा, इसलिए इनको एथलीट ऑफ द ईयर चुना गया टाइम मैगजीन के द्वारा 2021 का। इसको आपको ध्यान में रखना है। बाकी डिटेल्स हैं, इनको भी आप रीड आउट कर सकते हो। सिमोना बाइल्स इनका नाम है, इनका गेम है जिम्नास्टिक, फोर टाइम की ओलंपिक मेडलिस्ट भी रही हैं। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने खेलों को बढ़ावा देने के लिए खेल नर्सरी योजना 2022-23 की शुरुआत की है? खेल नर्सरी स्कीम 2022-23 जो कि स्पोर्ट्स को प्रमोट करने वाली है, ये कौन से गवर्नमेंट ने लॉन्च की है, इसका हमें नाम बताना है, उस स्टेट का हमें नाम बताना है। राइट आंसर है हरियाणा। ए इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये देखिए, हरियाणा के खेल और युवा मामलों के राज्य मंत्री संदीप सिंह, संदीप सिंह वही हैं जो कि हॉकी प्लेयर रहे हैं, ये वहाँ के अभी खेल मंत्री हैं हरियाणा के। इन्होंने खेल नर्सरी योजना शुरू की है, खेल नर्सरी स्कीम 2022-23 को शुरू किया है, तो इसका आपको ध्यान में रखना है, खेल नर्सरी स्कीम हरियाणा से संबंधित। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने 2021 पैरालंपिक स्पोर्ट अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण सम्मान जीता है? बेस्ट फीमेल डेब्यू अवार्ड 2021, जो कि पैरालंपिक स्पोर्ट्स अवार्ड्स में इन्होंने इस अवार्ड को जीता है। राइट आंसर हमारा हो जाएगा Avani Lekhara, D is the correct answer. ये देखिए, ये है अवनी लेखारा। टोटल तीन नॉमिनीज थे। इंटरनेशनल पैरालंपिक कमेटी ने इनकी अनाउंसमेंट करने से पहले टोटल तीन प्लेयर्स को चुना था, उनमें ये तीनों प्लेयर्स थी, लेकिन अवनी लेखारा को ये अवार्ड मिला है। भारतीय निशानेबाज अवनी लेखारा ने 2020 टोक्यो पैरालंपिक में निशानेबाजी में भारत को पहला स्वर्ण पदक जिताया था और ऐसा करके इन्होंने हिस्ट्री क्रिएट कर दी थी। 2021 पैरालंपिक स्पोर्ट अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण बेस्ट फीमेल डेब्यू का इनको अवार्ड मिला है। आपको पता ही होगा कि भारत ने जो पैरालंपिक गेम हुए थे उसके अंदर पाँच गोल्ड, आठ सिल्वर और छः ब्रॉन्ज मेडल जीते थे और दो पैरालंपिक पदक जीतने वाली ये पहली भारतीय महिला भी बनी। इसकी वजह से इनको ये अवार्ड मिला है, best female debut at the 2021 Paralympic sports awards. और वो कौन है? अवनी लेखारा।
नेक्स्ट है, भारत ने डैश में आयोजित राष्ट्रमंडल भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2021 में 16 पदक जीते हैं। भारत ने टोटल 16 मेडल जीते हैं कॉमनवेल्थ वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप के अंदर। 2021 में ये कहाँ हुई थी, ये हमसे पूछा गया है। राइट आंसर हो जाएगा ताशकंद, उज्बेकिस्तान। ये हमने देख भी लिया था कि कॉमनवेल्थ वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप और इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप ये कहाँ हुई थी अब की बार, तो ये हुई थी ताशकंद, उज्बेकिस्तान के अंदर। टोटल जो हमने 16 मेडल जीते हैं, इनमें 4 गोल्ड, 7 सिल्वर और 5 ब्रॉन्ज मेडल है। ये किस तरीके से आप देख सकते हो, ये गोल्ड मेडल की लिस्ट है जो कि 4 हैं, ये हैं सिल्वर मेडल तो 7 और 5 इसमें हमें ब्रॉन्ज मेडल मिले हैं। ये टोटल ऐसे करके 16 मेडल हमारे हो गए हैं। इनके नाम आप देख सकते हो। गोल्ड मेडल आपको पता होना चाहिए, इनके बारे में हमसे कई बार पूछा गया है। ये हिंदी में है और यहाँ पर ये इंग्लिश में आप इनको रीड आउट कर सकते हो, देख सकते हो, वीडियो पॉज करके इनको आप लिख सकते हो, या फिर PDF आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था। नेक्स्ट है, BWF विश्व चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाले पहले भारतीय व्यक्ति कौन है? सिल्वर मेडल जीतने वाले BWF badminton world federation, इसकी जो वर्ल्ड चैंपियनशिप हुई थी, ऐसा करने वाले फर्स्ट इंडियन मैन कौन बने हैं, पहले भारतीय कौन बने हैं, ये हमसे पूछा गया है। राइट आंसर हो जाएगा श्रीकांत किदाम्बी। ए इसमें हमारा करेक्ट आंसर है। शटलर मतलब ये बैडमिंटन प्लेयर को बोला जाता है, शटलर हम बोलते हैं बैडमिंटन खिलाड़ियों को। Kidambi Srikanth BWF world championship में सिल्वर मेडल जीतने वाले पहले भारतीय बन गए हैं, ये आपको पता होना चाहिए। स्पेन के हुएलवा में ये आयोजित हुआ था। ये जो इवेंट है ये स्पेन में आयोजित किया गया था। बाकी डिटेल्स हैं, इनको भी आप देख सकते हो। बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन की स्थापना हुई थी 5 जुलाई 1934 को। कुआलालंपुर मलेशिया के अंदर इसका हेडक्वार्टर है और लार्सन इनके प्रेसिडेंट है। नेक्स्ट है, हाल ही में एम्मा रादुकानु को 2021 के लिए बीबीसी की sports personality of the year के रूप में चुना गया है। वह निम्नलिखित में से किस खेल से जुड़ी हैं? एम्मा रादुकानु, इनको अब की बार चुना गया है BBC's sports personality of the year 2021। कौन से गेम से हैं? इनका गेम हमसे पूछा गया है। राइट आंसर है tennis. D is the correct answer. ये देखिए, ये है एम्मा रादुकानु, इनका गेम है टेनिस। इनको चुना गया है sports personality of the year, किसके द्वारा? बीबीसी की तरफ से। ये अब की बार 2021 में sports personality of the year बनी है। कुछ डिटेल्स हैं इनकी, इनको भी देख लेते हैं। इनको BBC sports personality of the year चुना गया 2021 के लिए, जो कि हमने देख लिया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस राज्य ने ऋषभ पंत को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? ऋषभ पंत को ब्रांड एम्बेसडर कौन से स्टेट ने बनाया है, उस स्टेट का हमसे नाम पूछा गया है। राइट आंसर हमारा हो जाएगा Uttarakhand. B is the correct answer. Uttarakhand के ब्रांड एम्बेसडर होने वाले हैं ऋषभ पंत, जो कि विकेट कीपर हैं। इनको आप जानते भी होंगे, उत्तराखंड राज्य के ये ब्रांड एम्बेसडर होंगे। विकेट कीपर बैट्समैन है ये, आपको पता होगा। अभी जो वर्तमान में हमारी इंडियन क्रिकेट है उसमें विकेट कीपर की जिम्मेदारी ऋषभ पंत ही निभा रहे हैं। नेक्स्ट है, किसको बीजिंग में आगामी 2022 शीतकालीन ओलंपिक के लिए भारत के दल के सेफ्टी मिशन के रूप में नियुक्त किया गया है? सेफ्टी मिशन जो कि एक तरह से लीडर होता है उस पूरे ग्रुप का। तो अब की बार 2022 का जो विंटर ओलंपिक्स है बीजिंग के अंदर होगा चाइना में, उसके लिए सेफ्टी मिशन कौन है? राइट आंसर मारा जाएगा Harjinder Singh. Is the correct answer. ये देखिए, भारतीय ओलंपिक संघ, जिसको कि हम इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन बोलते हैं, आईओए इसकी शॉर्ट फॉर्म है, उसने हरजिंदर सिंह को अपॉइंट किया है, जो कि अभी हाल फिलहाल सेक्रेटरी जनरल है आइस हॉकी के, ice hockey association of India के। इनको सेफ डे मिशन के रूप में चुना है 2022 विंटर ओलंपिक्स जो कि बीजिंग में होने वाले हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे हाल ही में 2025 तक बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन एथलीट आयोग के सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है? Badminton world federation athletics commission till 2025, इसके मेंबर के रूप में किसको चुना गया है 2025 तक, ये हमसे पूछा है। इसका सही आंसर है डी, पीवी सिंधु को यह चुना है। पीवी सिंधु को चुना गया है, एक मेंबर इनको अपॉइंट किया गया है बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन की एथलीट्स कमीशन के द्वारा। 2025 तक ये मेंबर रहने वाली है। पूरी इनकी डिटेल्स हैं वो देखते हैं। ये देखिए, सबसे पहले तो ये है पीवी सिंधु, इनको आप जानते भी होंगे। अब की बार 2020 का जो ओलंपिक हुआ था उसमें इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया था और ओलंपिक के अंदर दो इंडिविजुअल मेडल जीतने वाली ये पहली महिला खिलाड़ी बन गई हैं। सुशील कुमार के बाद ऐसा करने वाली ये दूसरी भारतीय खिलाड़ी और महिला खिलाड़ी के रूप में ऐसा करने वाली ये पहली इंडियन एथलीट हैं जिन्होंने कि दो मेडल ओलंपिक में जीते हैं। इससे पहले 2016 का जो रियो ओलंपिक हुआ था उसके अंदर इन्होंने सिल्वर मेडल अपने नाम किया था और अब की बार 2020 में इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। तो इस तरीके से आप इनको ध्यान में रख सकते हो। ये देखिए, पांच अन्य लोगों को भी इनके साथ सदस्य के रूप में चुना गया है और इन्हीं छह मेंबर्स में से ये अध्यक्ष और उपाध्यक्ष चुने जाएंगे। ये जो छह मेंबर थे इनको आप देख सकते हो, ये इनकी पूरी डिटेल है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने बी डब्ल्यू एफ विश्व चैंपियनशिप 2021 में महिला एकल का खिताब जीता है? B W F world championship 2021 में वुमेन्स सिंगल का टाइटल किसने जीता है, ये हमसे पूछा गया है। राइट आंसर हमारा हो जाएगा इसमें अकाने यामागुची, बी इसमें करेक्ट आंसर हमारा। सिंगापुर के लोहकिन यू ने पुरुष एकल और जापान की अकाने यामागुची ने बी डब्ल्यू एफ विश्व चैंपियनशिप 2021 का महिला एकल का खिताब जीता है। आपको ये दोनों ध्यान में रखना है। सिंगापुर की हैं लेहकिन और जापान की हैं अकाने। इन दोनों को अवार्ड मिला है B W F world championship 2021 का। नेक्स्ट है, विश्व में डोप उल्लंघन करने वाले देश में भारत का कौन सा स्थान है? देखिए सबसे ज़्यादा डोपिंग कौन से देश में की जाती है, उसकी रैंकिंग हमसे पूछी गई है कि इंडिया की कौन सी रैंक है। तो हम हैं तीसरे नंबर पर। हमसे पहले दो देश और हैं जो हमसे ज़्यादा डोपिंग करते हैं। हमारी पोजीशन इसमें थर्ड है। दो देश कौन से हैं वो भी देख लेते हैं। रूस इसमें पहले नंबर पर है, जिसको कि सस्पेंड भी किया जा चुका है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के द्वारा। दूसरे नंबर पर है इटली और तीसरे नंबर पर हम आते हैं, थर्ड नंबर पे हम आते हैं। हमने इन दोनों के बाद सबसे ज़्यादा डोपिंग जो रूल्स हैं उनको वायलेट किया है, उनका उल्लंघन किया है। ब्राज़ील चौथे स्थान पर है और पांचवें स्थान पर है Iran. World anti doping agency का जो हेडक्वार्टर है वो मॉन्ट्रियल कनाडा में है। क्रेग रेडी इसके प्रेसिडेंट हैं और इसकी स्थापना कब हुई थी? 1999 10 नवंबर को। 10 नवंबर 1999 को वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट है, प्रतिष्ठित यूएस जूनियर स्क्वैश ओपन जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने? यूएस जूनियर स्क्वैश ओपन जीतने वाले फर्स्ट इंडियन के बारे में हमसे पूछा गया है कि वो कौन बने। राइट आंसर है अनाहत सिंह। बी इसमें हमारा करेक्ट आंसर है। अनाहत सिंह बने हैं जूनियर स्क्वैश ओपन जीतने वाले पहले इंडियन। अंडर 15 लड़कियों की बात हो रही है। अनाहत सिंह क्या है? एक फीमेल प्लेयर है, टीनेजर हैं। इन्होंने junior US open squash tournament अपने नाम किया जो कि फिलाडेल्फिया में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट है, कौन सी महिला टीम ने फाइनल में भारत को हराकर सैफ अंडर 19 महिला चैंपियनशिप जीती है? सैफ एक फुटबॉल का टूर्नामेंट होता है। तो अंडर 19 वुमेन्स चैंपियनशिप की बात हो रही है कि इंडिया को फाइनल में किसने हराया था, कौन से देश की टीम ने हराया था? राइट आंसर है Bangladesh. C is the correct answer. Bangladesh महिला टीम ने फाइनल में भारत को हराकर S A F F under nineteen महिला चैंपियनशिप अपने नाम करी है। बाकी डिटेल्स हैं, इनको भी आप देख सकते हो। इसमें टोटल पाँच देशों ने भाग लिया था, टोटल पाँच कंट्रीज ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। और इसके साथ साथ पाकिस्तान की जो फुटबॉल फेडरेशन है उसको सस्पेंड कर दिया गया था फीफा की तरफ से अप्रैल 2021 के अंदर। इस वजह से पाकिस्तान की जो टीम है वो इसमें नहीं खेली। एस एफ की अगर फुल फॉर्म की बात करें तो साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन इसकी फुल फॉर्म है, ये भी आप देख सकते हो। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस टीम ने ढाका, बांग्लादेश में आयोजित एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी पुरुष हॉकी टूर्नामेंट जीता है? Asian champions trophy men's hockey tournament की बात हो रही है जो कि ढाका, बांग्लादेश के अंदर हुआ था। ये किसने जीता है ये हमसे पूछा गया है। राइट आंसर हो जाएगा ए, कोरिया। कोरिया ने इस टूर्नामेंट को अपने नाम किया है। ये देखिए, कांस्य पदक हासिल करने के लिए इंडिया ने पाकिस्तान को हराया चार तीन से। कोरिया ने इसमें गोल्ड मेडल जीता है, इसका हमें ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने अंतर्राष्ट्रीय स्की महासंघ, international ski federation F I S alpine skiing प्रतियोगिता 2021 में कांस्य पदक जीता है? अल्पाइन स्कीइंग कंपटीशन 2021 के अंदर ब्रॉन्ज मेडल जीता है, उस प्लेयर का हमें नाम बताना है। राइट आंसर है आंचल ठाकुर। ये इसमें हमारा करेक्ट आंसर है। ये देखिए, भारतीय स्कीयर जो स्कीइंग करते हैं उनको स्कीयर बोला जाता है। आंचल ठाकुर ने मोंटेनेग्रो में अंतर्राष्ट्रीय स्की महासंघ अल्पाइन स्कीइंग प्रतियोगिता में कांस्य पदक जीता है। कांस्य पदक मतलब इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया है। और आंचल ठाकुर इसके साथ ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय स्की एथलीट बन गई है। ये एक फीमेल एथलीट की हम बात कर रहे हैं। आंचल ठाकुर ऐसा करने वाली पहली भारतीय स्की एथलीट भी हैं जिन्होंने दो मेडल जीते हैं इंटरनेशनल लेवल पर। नेक्स्ट है, भारतीय ऑफ स्पिनर हरभजन सिंह ने क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की। टेस्ट क्रिकेट में भारत के लिए इन्होंने कितने विकेट लिए हैं? हरभजन सिंह ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर दी है। इनको शॉर्ट में भज्जी बोला जाता था। इन्होंने संन्यास ले लिया दिसंबर के अंदर। इनके विकेट पूछे हमने कि टेस्ट क्रिकेट में इन्होंने कितने विकेट लिए हैं, तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा 417, 417 विकेट इन्होंने टेस्ट क्रिकेट में अपने नाम किए हैं। ये देखिए, ये हैं हरभजन सिंह। इन्होंने दिसंबर में क्रिकेट को अलविदा कह दिया है। बहुत दिनों से ये इंडियन क्रिकेट टीम से बाहर भी चल रहे थे, तो अभी दिसंबर 2021 के अंदर इन्होंने अपने क्रिकेट कैरियर को अलविदा कह दिया है, इन्होंने संन्यास ले लिया है। किसी समय पर इंडिया के लिए एक बहुत अच्छे मैच विनर रहे हैं, लेकिन हर एक खिलाड़ी का ये पड़ाव आता है, हर एक खिलाड़ी को एक समय के बाद खेल को छोड़ना पड़ता है। तो हरभजन सिंह ने अभी 2021 को वो समय चुना कि 2021 में इनको क्रिकेट को छोड़ना है। ये देखिए बाकी डिटेल्स हैं, इनको भी आप देख सकते हो। टेस्ट क्रिकेट में हैट्रिक लेने वाले भारत के पहले क्रिकेटर थे, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। टेस्ट क्रिकेट में सबसे पहली हैट्रिक जो ली थी वो ली थी हरभजन सिंह ने। इन्होंने 103 टेस्ट मैच खेले जिनमें इन्होंने 417 विकेट लिए हैं। ये इनकी बाकी डिटेल्स हैं, इनको भी आप देख सकते हो। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने 2021 का राष्ट्रीय बिलियर्ड्स खिताब जीता है? नेशनल बिलियर्ड्स टाइटल 2021 का किसने जीता है ये हमसे पूछा गया है। राइट आंसर है पंकज आडवाणी।
जहां भी बिलियर्ड्स की बात आती है तो इंडिया के लिए पंकज आडवाणी इसके टॉप प्लेयर हैं। अब की बार 2021 का टाइटल भी पंकज आडवाणी के नाम रहा है। ये देखिए, मध्य प्रदेश के भोपाल में आयोजित पाँच दो गेम फाइनल में इन्होंने ध्रुव सितवाला को हराया और अपना ग्यारहवां टूर्नामेंट जीतकर अपने राष्ट्रीय बिलियर्ड्स खिताब टाइटल का इन्होंने बचाव किया। बचाव करने का मतलब है लास्ट ईयर भी इन्होंने ही इस अवार्ड को जीता था। नेक्स्ट है, किस क्रिकेट टीम ने 2021 में अपनी पहली विजय हजारे ट्रॉफी जीती है? विजय हजारे ट्रॉफी जीती है पहली बार 2021 के अंदर, उस टीम का हमें नाम बताना है। राइट आंसर हो जाएगा Himachal Pradesh. D is the correct answer. ये देखिए, ये है हिमाचल प्रदेश की टीम और विजय हजारे ट्रॉफी की ये चैंपियन टीम रही है 2021 के अंदर। हिमाचल प्रदेश ने पहली बार इस ट्रॉफी को अपने नाम किया है। ये भी एक कमाल की बात है कि विजय हजारे ट्रॉफी में इन्होंने फाइनल में तमिलनाडु को हराया है। इन्होंने तमिलनाडु को 11 रन से हराया वीजेडी मेथड से। वीजेडी विजयन जनार्दन ऐसे करके एक इंजीनियर हुए थे, उन्होंने इस मेथड को दिया था। जो डीएल मेथड है, डकवर्थ लुईस जो मेथड है, उसी तरीके से ये मेथड भी काम करता है। तो इंडियन जो डोमेस्टिक क्रिकेट है उसके अंदर विजय हजारे ट्रॉफी में वीजेडी मेथड से जीत दर्ज की हिमाचल प्रदेश की टीम ने और फाइनल में किसको हराया? तमिलनाडु को। जयपुर के सवाई मानसिंह स्टेडियम में ये फाइनल खेला गया था, इसको भी आपको ध्यान में रखना है। विजय हजारे ट्रॉफी में सर्वाधिक रन बनाए ऋतुराज गायकवाड़ ने और यश ठाकुर ने सबसे ज़्यादा विकेट लिए, 18 विकेट के साथ वो टॉप पर रहे। इन दोनों के बारे में आपसे पूछा जा सकता है कि विजय हजारे ट्रॉफी में सबसे ज़्यादा रन किसने बनाए और सबसे ज़्यादा विकेट किसने लिए। ये मोस्ट क्वेश्चन है। इसके साथ साथ हिमाचल प्रदेश ने पहली बार विजय हजारे ट्रॉफी जीती है, इसके बारे में भी आपको पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, हाल ही में हॉकी इंडिया जूनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप के किस संस्करण को इसके द्वारा ताज पहनाया गया था? मतलब hockey India junior men's national championship की बात हो रही है, ये अब की बार किसने जीता है ये हमसे पूछा गया है। राइट आंसर है Uttar Pradesh. C is the correct answer. ये देखिए, तमिलनाडु के कोविलपट्टी में ये फाइनल खेला गया था। चंडीगढ़ को हराकर उत्तर प्रदेश ने eleventh junior national men's hockey championship को अपने नाम किया है। उत्तर प्रदेश का नाम ऐसे गेम्स में देखने को कमी मिलता है, लेकिन अब की बार junior national men's hockey championship UP ने जीती है। ये अपने आप में एक बहुत अच्छी न्यूज़ है। चंडीगढ़ को इन्होंने फाइनल में हराया है और ये कहाँ पर हुआ था? कोविलपट्टी, तमिलनाडु के अंदर। नेक्स्ट है, भुवनेश्वर ओडिशा में संपन्न हुई चौथी पैरा बैडमिंटन राष्ट्रीय चैंपियनशिप में डबल गोल्ड किसने जीता? Fourth para badminton national championship जो कि भुवनेश्वर ओडिशा के अंदर हुई थी, उसके अंदर डबल गोल्ड किसने जीता है?
हमसे पूछा है। राइट आंसर हो जाएगा इसका Nitesh Kumar. D is the correct answer. ये देखिए, नितेश कुमार ने ओडिशा के भुवनेश्वर में संपन्न हुई चौथी पैरा बैडमिंटन राष्ट्रीय चैंपियनशिप में दोगुना स्वर्ण, मतलब डबल गोल्ड मेडल जीता है। इसका आपको ध्यान में रखना है। तरुण ढिल्लो के साथ मिलकर इन्होंने विश्व के नंबर एक पैरालंपिक खेलों के स्वर्ण पदक विजेता प्रमोद भगत और मनोज सरकार को सीधे सेटों में हराया है। ये अपने आप में एक बहुत बड़ी न्यूज़ बन जाती है। तो आपको ध्यान रखना है कि नितेश कुमार ने इसने डबल गोल्ड, दो गोल्ड मेडल जीते हैं fourth para badminton national championship के अंदर। नेक्स्ट है विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी, जिसको हम वाडा बोलते हैं, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी को, इसने राष्ट्रीय डोप परीक्षण प्रयोगशाला की मान्यता बहाल कर दिया है, वापस इसको स्टार्ट करने के लिए बोल दिया है। विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी वाडा का मुख्यालय कहाँ है, इसका हेडक्वार्टर हमसे पूछा गया है। राइट आंसर है मॉन्ट्रियल कनाडा। ये हमारा इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए, वाडा ने एनडीटीएल पे बैन लगा दिया था, नेशनल डोप टेस्टिंग लेबोरेटरी है, उसको सस्पेंड कर दिया गया था, लेकिन अब इसको हटा दिया गया है, अब इसका बैन हटा दिया गया है। अगस्त 2019 में इसको निलंबित किया गया था, लेकिन अब ये बैन पूरी तरह हट चुका है। राष्ट्रीय डोप परीक्षण प्रयोगशाला, कुछ प्रॉब्लम्स आ गई थी, कुछ इन्होंने सही तरीके से काम नहीं किया था, इसलिए ये बैन लगाया था, लेकिन अब वाडा ने इस बैन को रिवोक कर लिया है, इस बैन को हटा दिया है। वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी के जो फाउंडर थे उनका नाम था डिक पाउंड। 10 नवंबर 1999, टेंथ नवंबर 1999 को ये एस्टेब्लिश हुई थी। मॉन्ट्रियल कनाडा के अंदर इसका हेडक्वार्टर है और इसके प्रेसिडेंट हैं वो हैं क्रेग रीडी। ये सारी डिटेल्स हैं, इनको भी आपको ध्यान में रखना है। तो बस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो की PDF आपको Sports Engineer नाम से अपना टेलीग्राम चैनल है वहाँ पर मिल जाएगी। नई वीडियो के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। धन्यवाद।